नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। इस समय मेरे सामने एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप बालिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। इस हथेली में एक चीज तो स्पष्ट है, यहाँ पे देखेंगे तो आपकी जो मस्तिष्क की लकीर है और आपकी जो जीवन की लकीर है, जहाँ से ये उत्पन्न हो रही हैं, इनका उदय हो रहा है, वहाँ पे एक गैप दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है स्वतंत्र विचारधारा वाले व्यक्तित्व आपका है, स्वतंत्र विचारधारा की जातिका है, अपने मन की करने वाली, अपने मन की मालकिन, किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में आप काम नहीं कर सकती हैं। ठीक है ना। थोड़ा जिद्दीपन आपके जीवन में जरूर रहेगा, जिद्द जरूर रहेगी, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाने वाला व्यक्तित्व रहेगा। मैनेजमेंट की ताकत बहुत अच्छी रहेगी। जहां पुरानी चीजों को, उनकी अच्छी चीजों को लेके चलेंगे, वहीं नई टेक्नोलॉजी के साथ भी आगे बढ़ेंगी और ये बेहतरीन चीज आपको बहुत अच्छे मुकाम तक पहुंचाएगी। और ये चीज आपकी मस्तिष्क रेखा कह रही है कि आपके अंदर एक क्रिएटिव व्यक्तित्व को उत्पन्न कर रहा है। लंबी और हवाई यात्राओं का खूब मौका जीवन में मिलने वाला है, खूब मौका, सुंदर और बेहतरीन मौका, जिससे मन प्रसन्न रहेगा और खुशनुमा माहौल बना रहेगा। मस्तिष्क रेखा ये भी बता रही है कि आपकी जो मानसिक स्थिति है, जिसको कहते हैं मानसिक पावर, वो बहुत अच्छा है। कहीं ना कहीं विवेकवान व्यक्तित्व है और अपने विवेक से हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचने वाला व्यक्तित्व है। आप जो भी कार्य करेंगे मस्तिष्क से कार्य करेंगे और अगर सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने की सोचेंगे और मेहनत अगर बहुत अच्छी बढ़ा देंगे तो इन क्षेत्रों में भी आपको सफलता मिल सकती है, इसकी संभावना भी दिख रही है। अब यहाँ पे ये देखें, हाँ, थोड़ा मंगल का ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है तो ओवर कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है। हालांकि जो प्रारंभिक दौर है कम से कम 35 तक का, उसमें चाहे आंशिक रहे लेकिन संघर्ष की स्थिति भी बनी रहेगी। और खास करके आपका शुक्र बता रहा है आप बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं और आगे जो है इस बुद्धिमत्ता में बहुत ज़्यादा अंतर आ जाएगा। आप जो है अपने बौद्धिक स्तर को बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे। लेकिन तीन चीज़ों से आपको हमेशा बच के चलना है। एक तो जल्दबाजी में कोई बड़ा फैसला नहीं लेना है, दूसरा ओवर कॉन्फिडेंस में कोई बड़ा फैसला नहीं लेना है और तीसरा उतावलापन से आपको बच के रहना है। अगर इन तीन चीज़ों में फंस गए तो जीवन काल में संघर्ष बढ़ेगा, धन हानि होगी और तकरीबन तकरीबन जो है 41 ईयर तक आपको व्यापार के बारे में ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए, कोशिश करनी है नौकरी की तरफ जाए। व्यापार बड़ा सोच समझकर करना चाहिए, व्यापार में नुकसान की संभावना को दिखाई दे रहा है। अगर व्यापार करती भी है तो पार्टनरशिप में आपको व्यापार नहीं करना है, ये आपकी हथेली बता रही है। और खूब मेहनत के बाद ही आपके पास स्वयं का धन आएगा। खासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति थोड़ी सी लेट बन रही है, लेकिन सारी चीज़ों को अगर हम मिला के देखें तो जीवन में थर्टी सिक्स, छत्तीसवां वर्ष और बयालीसवां वर्ष आपके लिए शानदार स्थितियाँ लेके आएगा, गोल्डन पीरियड लेके आएगा और फिफ्टी सेवनवां ईयर आपके लिए महा गोल्डन पीरियड लेके आएगा, ये यहाँ पे बता रहा है। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है, कमर की प्रॉब्लम है, इसकी संभावना बढ़ सकती है। ये संभावनाएँ दिखाई दे रही है। तो इसके लिए योगा है, प्राणायाम है, मेडिटेशन है, ये चीज़ें आपको ज़रूर करनी होगी, ये यहाँ पे आपकी हथेली बता रही है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखें तो आपका जो ये भाग्य स्थान है सुंदर स्थिति में है और इसकी जो उंगली है ये एक सही अनुपात में खड़ी दिखाई दे रही है, जो एक को रेट बता रही है कि आपकी जो मानसिक ताकत है वो बहुत अच्छी रहने वाली है। साथ साथ में ये उंगली भी कहीं ना कहीं इसका साथ दे रही है और ये बता रही है कि मानसिक क्षमता के साथ साथ आध्यात्मिक क्षमता भी बहुत अच्छी रहेगी। इसके कारण स्वाभिमान की भावना बहुत ज़्यादा रहेगी, विवेक बहुत अच्छा रहेगा। आप अपने जीवन काल में दूसरों की मदद भी खूब करेंगे। बुद्धिमान जातिका है और इन सब के कारण भाग्य बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। आपका भाग्य आप पर मेहरबान दिखाई दे रहा है, इसका साथ मिलेगा।
दूसरी बात अगर देखें हथेली में, यहाँ पे हथेली की आकृति अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे ज़्यादातर हथेली की आकृति आयताकार बन रही है और हल्की चौकोर दिखाई दे रही है। इसका मतलब जिसमें बोलने से बहुत ज़्यादा काम चलता हो या मस्तिष्क से बहुत ज़्यादा काम चलता हो और उसमें शारीरिक मेहनत की ज़रूरत तो होती हो लेकिन कम होती हो, ऐसा करियर आपके लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल रहेगा, तरक्की देने वाला रहेगा, आप उन्नति भी खूब करेंगी ऐसे करियर को अगर चुनती हैं तो। और विशेषकर बृहस्पति से संबंधित करियर, क्योंकि आपका बृहस्पति एक शानदार रूप में खड़ा है, तो चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चिकित्सा का क्षेत्र हो, मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, वाणिज्य का क्षेत्र हो और कानून का क्षेत्र हो, ऐसे क्षेत्रों में अगर आप मेहनत करती हैं, परिश्रम करती हैं, अपना फोकस बढ़ा लेती हैं, मन की एकाग्रता को बढ़ा लेते हैं और एक ध्यान लगाकर इसमें पढ़ाई करती हैं, इसकी ओर जाती हैं, तो ऐसा करियर आपके लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल रहेगा, तरक्की देने वाला रहेगा और इन क्षेत्रों में आप कामयाबी भी खूब पाएंगी। ठीक है ना, ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब आपने पहला प्रश्न पूछा है एजुकेशन और करियर के बारे में बताएं। देखिएगा, एजुकेशन का जहां तक मामला है, आपका जो है बृहस्पति शानदार स्थिति में है, आपका कहीं ना कहीं सूर्य स्थल भी बहुत सुंदर स्थिति में उभर रहा है और इसमें चिन्ह भी बहुत अच्छे दिखाई दे रहे हैं। लेकिन आपकी मिडिल फिंगर पूरी तरह से झुक रखी है रिंग फिंगर की तरफ। एजुकेशन के लिए आपके योग बहुत अच्छे हैं, ठीक है ना, पढ़ाई लिखाई के योग बृहस्पति बहुत शानदार स्थिति का दे रहा है। सूर्य इसमें प्रसिद्ध दिलाता हुआ दिखाई दे रहा है, यश दिलाता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन मिडिल फिंगर पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ, इसका मतलब है जिस प्रकार का फोकस होना चाहिए, जिस प्रकार की मेहनत होनी चाहिए, जिस प्रकार की मन की एकाग्रता होनी चाहिए, उसमें कमी दिखाई दे रही है। आपको मेहनत बढ़ानी है, फोकस बढ़ाना है, मन की एकाग्रता से जो है काम करना होगा, निश्चित ही जो है अच्छी एजुकेशन आपकी दिखाई दे रही है। दूसरा मामला रहा करियर का, यहाँ पे मैंने गिनाई है इन क्षेत्रों में आपको सफलता मिलेगी, लेकिन करियर और धन की रेखा यहाँ पे बहुत महीन है और धीरे-धीरे आगे बढ़ रही है। कम से कम अभी इसको जो है साढ़े तीन वर्ष लगेंगे।
साढ़े तीन वर्षों के बाद ये अपनी अच्छी स्थिति में आएँगे। तो इसका मतलब है कि जब आपका जो है एजुकेशन का मामला सेट हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा और साढ़े तीन वर्षों के बाद आपका करियर की स्थिति अच्छी दिखाई दे रही है, उसके बाद आपको एक सुंदर रास्ता मिल जाएगा, करियर भी आपका बहुत अच्छा होने वाला है। अब आपने बात की है सेहत की, सेहत कैसी रहेगी? सेहत आपकी अच्छी दिखाई दे रही है, लेकिन आपका जो ये निम्न मंगल है यहाँ पे, ये बहुत ज़्यादा गड्ढा युक्त दिखाई दे रहा है, ये अच्छा नहीं है। जब ये गड्ढा युक्त होता है तो व्यक्ति के अंदर जो है कई बार कॉन्फिडेंस लेवल की कमी करता है, कई बार ये नज़र दोष देता है, शारीरिक ताकत को कम करता है। कई बार ऐसी स्थिति आती है व्यक्ति अपनी चीज़ को किसी को कह रहा है बहुत ज़्यादा सभा के बीच में, तो उसके अंदर कंपन की समस्या उत्पन्न हो जाती है। वो कई बार रोकने का काम करता है लेकिन कंपन की समस्या हो जाती है। बहुत ज़्यादा ये खराब होने बैठ गया तो पेट से संबंधित परेशानियाँ या हम कहें जिसको ब्लड प्रेशर की समस्या इस प्रकार की आ जाती है। तो इसको ठीक रखने के लिए मैं आपको जो है एक छोटी सी चीज़ दे रहा हूँ, क्रिया भी दे रहा हूँ, दिव्य सूर्य क्रिया, इसको जरूर करें, आपको लाभ होगा। तीसरा, आपने कहा परिवार से रिश्ते कैसे रहेंगे। देखिएगा, परिवार से रिश्ते सामान्य तरीके से अगर हम देखें तो आपका शुक्र भी बहुत अच्छी स्थिति में है, बहुत खूबसूरत दिखाई दे रहा है और आपका जो है बृहस्पति भी पुष्ट दिखाई दे रहा है। रिश्तों के मामले में दोनों चीजें बेहतरीन हैं, सुंदर हैं, तो कहीं ना कहीं जो है परिवार से रिश्ते आपके शानदार रहेंगे, बल्कि आपकी जीवन रेखा कह रही है कि परिवार के प्रति बहुत ज़्यादा समर्पण की भावना दिख रही है, समर्पित जीवन, ठीक है ना, बहुत केयरिंग वाला व्यक्तित्व तो आपका रहने वाला है, ये दिख रहा है। आपने लिखा है विवाह लव मैरिज में कामयाबी होगी या अरेंज मैरिज में। देखिएगा, सबसे पहले इसमें शुक्र को देखना चाहिए। शुक्र आपका शानदार स्थिति में है, ठीक है ना, इसका मतलब है, और बृहस्पति, तो वैवाहिक जीवन आपका जैसा भी रहेगा बहुत शानदार रहेगा, घूमने फिरने की बहुत ज़्यादा शौकिया रहेंगी, लंबी और हवाई यात्राओं का मौका मिलेगा। अब देखेंगे यहाँ पे हृदय रेखा सीधा देवगुरु बृहस्पति से युक्ति बना रही है, और जब भी हृदय रेखा देवगुरु बृहस्पति से युक्ति बनाती है तो प्रेम विवाह में कामयाबी को दिखाती है कि प्रेम विवाह अगर कर ले, लव मैरिज कर ले, बड़ा एनालिसिस करके, बड़ा देख दा करके, तो कहीं ना कहीं जो है लव मैरिज में ज़्यादा कामयाबी होगी, क्योंकि दिल से ज़्यादा सोचने वाला व्यक्तित्व आपका दिखाई दे रहा है। दूसरी अगर हम यहाँ पे बात करें तो आपकी हथेली में इस मंगल पर रेखाएँ डेवलप होती हुई दिखाई दे रही है, जो कहीं ना कहीं बता रहा है आप बहुत सौभाग्यशाली हैं, ठीक है ना। दूसरों का सहयोग आपको जीवन में बहुत अच्छा मिलेगा और जीवन में भगवान की भी आपके ऊपर बहुत अच्छी कृपा है, आप इसको अनुभव भी करेंगे। ये लव मैरिज का भी बहुत अच्छा सिग्नल होता है। दूसरी ये लकीर इंगित कर रही है आप में अच्छी प्रतिभा है, आप तीव्र बुद्धि के मालिकिन हैं, सोचने समझने की ताकत आप में बहुत अच्छी रहेगी और ऐसा भी व्यक्तित्व निखर कर आएगा कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। धीरे धीरे आपका व्यक्तित्व अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली भी रहने वाला है, ये ये भी दिखा रहा है, ठीक है ना। तीसरी बात, आप भाग्यशाली क्यों हैं? क्योंकि मंगल की रेखा जैसे जैसे डेवलप होगी इसका प्रभाव जीवन पर ज्यादा पड़ेगा। आपका कोई भी काम नहीं रुकेगा, कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएँ हो जाएँगी, आपका काम चल जाएगा। ये स्थितियाँ दिखाई दे रही है। दूसरी बात देखेंगे तो कहीं ना कहीं कुछ और भी यहाँ पे रेखाएँ उभर रही हैं। इसका मतलब है आपको निश्चित रूप से अपने मकान का सुख मिलेगा ही मिलेगा। आपका अपने जीवन काल में अपना मकान बनेगा ही बनेगा। प्रॉपर्टी बहुत अच्छी होगी और सरकारी नौकरी की कोशिश करें तो बड़ा सुख मिलने वाला है। ये स्थितियाँ यहाँ पे जबरदस्त रूप में दिखाई दे रही है, ठीक है ना। ये है आपकी हथेली एक्चुअल रूप में। अब कुछ अन्य की तरफ चले, आपने भाइयों से रिश्ते कहे हैं। ये कुटुंब और भाइयों का ग्रह माना गया है। यहाँ पे देखेंगे तो ये बहुत सुंदर स्थिति में है, ठीक है ना। तो भाइयों के साथ रिश्ते भी आपके अभी जैसे भी हों, क्योंकि इसके अनुसार जो है थोड़ा जिद्दीपन आपके अंदर है, स्वतंत्र विचारधारा का व्यक्तित्व है, अपने मन की मालकिन है, किसी की बहुत ज़्यादा सुनती नहीं है, अपने मन की करने वाली है, किसी की जो है कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में काम नहीं करती हैं। ये यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। अभी ये चीज़ें ज़्यादा हैं, लेकिन इसके अनुसार जो है भाइयों के साथ रिश्ते आगे बहुत शानदार रहेंगे, मधुर रहेंगे, ये दिखाई दे रहा है। दूसरी बात देखिएगा, ये जो पर्वत है, कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन जीने के लिए इसका पुष्ट होना, सुंदर होना बहुत जरूरी होता है। आप देखेंगे आपकी हथेली में ये शुक्र का पर्वत सुंदर रूप में उभरा दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में है।
आपको भी ये तेजस्वी बना रहा है। आपका चेहरा भी कहीं ना कहीं इसके कारण चमकदार रहेगा, सुंदर होगा और जो सुंदरता है, जो आकर्षण है, हमेशा आपके अंदर विद्यमान रहेगा। आप इस शुक्र के कारण हर परिस्थिति को झेलने की ताकत रखेंगे। तीसरी बात देखिएगा, अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, चाहे नए प्रकार का फैशन है, नए प्रकार के कपड़े हैं या मार्केट में नई प्रकार की कुछ चीज़ें हैं। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण रहेगा, चाहे लग्जरियस लाइफ है या अल्ट्रा लग्जरियस लाइफ है, इसकी तरफ आकर्षण रहेगा। ग्लैमर की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होंगी, चमक की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होंगी और इनको अपने अपनाने के लिए भरपूर मेहनत भी करेंगे। ये आपका शुक्र दिखाई दे रहा है। तो आपके सवालों को विधिवत तरीके से मैंने देख लिया है। एक कमी हथेली में दिखाई दे रही है, इसका उपाय बहुत जरूरी है। आप देखेंगे इसमें एक तिल दिखाई दे रहा है और ये तिल बड़ा अशुभ माना जाता है। ये व्यक्ति की जो पर्सनालिटी है, उसकी पर्सनालिटी पे उसका जो मान सम्मान है, जो प्रतिष्ठा है, उस पे ये कहीं ना कहीं चोट पहुंचाने का काम करता है। मैं एक सुंदर सा प्राकृतिक उपाय दे रहा हूं, इसको जरूर करिएगा, इसको मत छोड़िएगा। और आप करती नहीं करती ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे और चीज़ें अपने आप भी डेवलप हो जाएंगी। नहीं भी करेंगे आप तो भी चलेगा, लेकिन इसका बहुत शानदार उपाय आपको करना ही करना है। अगर इसका उपाय कर लिया तो आगे चलकर आपका जो सम्मान है वो जबरदस्त रूप में उभरेगा और इसका लाभ आपको प्राप्त होगा। ठीक है ना। यहाँ पे देखेंगे ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। जीवन में यश पाने की चाह रहेगी, नेम फेम पाने की चाह रहेगी और अपने करियर में विस्तार पाने की चाह रहेगी। यहाँ पे देखें दोनों उंगलियां बराबर है, मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही हैं। धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत जरूरी समझते हैं आप और जीवन का मात्र लक्ष्य भी ज़्यादातर यही रहेगा। ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे थोड़ा सा गैप है। जब भी शनि आपकी कुंडली में साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब उसका प्रभाव आपके जीवन पर गहरा और लंबा जरूर पड़ेगा। अब कितना पड़ेगा ये आपके कर्माज के ऊपर डिपेंड करता है।
धन कमाने की ललक जबरदस्त रहेगी, यहाँ तक नाखून बनाएं तो कम्युनिकेशन स्किल्स में भारी वृद्धि होगी, इसका लाभ कमाएंगे। यहाँ पे अगर नेचुरल तरीके से अगर छेद है तो जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष तक तीन चीजों में से एक या दो चीज रहेगी, या बहुत ज्यादा खर्चीला स्वभाव रहेगा, या धन के मामले में संघर्ष रहेगा, या धन के महत्व को समझ ही नहीं पाएंगे। इन चीजों में से एक या दो चीज जरूर बनी रहेंगी। धन और यश की भूख रहेगी, पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत जरूरी रहेगा और इसके लिए मेहनत भी खूब करेंगी। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी बना रहेगा। स्वयं की मेहनत और स्वयं के परिश्रम से ही व्यक्ति जीवन में श्रेष्ठ सफलता पाएंगे, आप श्रेष्ठ सफलता पाएंगे। हालांकि जो प्रारंभिक दौर है उसमें संघर्ष जरूर रहेगा, लेकिन इसी संघर्ष से उठकर हर सुख को पाएंगी, हर सुख का भोग भी करेंगी। यहाँ पे स्पष्ट चीजें दिखाई दे रही हैं। यह है आपकी हथेली। दूसरी बात देखेंगे यहाँ पे निम्न मंगल की बात मैंने की, लेकिन उच्च मंगल ठीक है तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव भी यहाँ पे बना रहेगा। बृहस्पति भी आपका बहुत अच्छा है, इसका मतलब है जाति का श्रेष्ठ है। अपने जीवन काल में स्वयं तो उन्नति करेंगी ही, जो आपसे जुड़ेगा या आपके संसर्ग में आएगा उसे भी आप उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगी, एक सहयोगी की भांति रहेंगी, लेकिन स्वाभिमान की भावना बहुत ज़्यादा रहेगी, नॉलेज बहुत अच्छी रहेगी, न्यायप्रिय व्यक्तित्व रहेगा। कभी-कभी अपनी बातों का निर्वहन करने वाला व्यक्तित्व हावी हो जाएगा, दूसरों की खूब मदद करेंगे और धार्मिक भावनाएं भी आपके अंदर अच्छी रहेगी। और देखिएगा जब भी आचार्य बृहस्पति इस तरह से सुंदर और पुष्ट होता है ना, चाहे आप महिला हैं चाहे आप पुरुष हैं, आप निश्चित ही अच्छी नॉलेज रखते हैं और आत्मज्ञानी होते हैं। ऐसे लोगों को जीवन में अपार मान सम्मान मिलता है, जीवन में बहुत सारा सम्मान ऐसे लोगों को मिलता है, चाहे सड़क का किनारा हो, चाहे महलों की ऊंचाई हो, हर जगह ऐसे व्यक्तियों को सम्मान मिलता है। और देखिएगा परेशानियां और परिस्थितियां सबके जीवन में आती हैं, समस्याएं जरूर आपके जीवन में भी आएंगी। जितना बड़ा जीवन होगा, जितने उच्च स्तर का जीवन होगा, उतनी ज़्यादा समस्याएं आएंगी। लेकिन समस्याएं आएंगी तो जरूर, लेकिन आपको जो है बहुत नुकसान नहीं पहुंचाएगी। आएंगी अनिष्ट नहीं कर पाएंगी, जैसे आई थी वैसे चले जाएंगी। कुछ देर परेशान कर सकती हैं, लेकिन आप समस्याओं से बच जाएंगी, ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। शनि बहुत अच्छा है आपका, अगर एक बार पढ़ने बैठ गए तो मन बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन पढ़ेंगे नहीं तो मन इधर उधर जाएगा, तो ध्यान रखना है। सूर्य अच्छी स्थिति में आपका आ रहा है, आगे जबरदस्त परिस्थिति जिसको कहते हैं प्रसिद्धि के योग है और सरकारी नौकरी के शानदार योग बन रहे हैं, मेहनत करें। बुध आपका बहुत सुंदर है और खूबसूरत है, पुष्ट भी है। जब देखेगा बुध इस प्रकार होता है, सुंदर होता है, तो व्यक्ति की चाहे महिला हो या पुरुष हो, उसकी शारीरिक सुंदरता भी बहुत अच्छी होती है, उसकी त्वचा की सुंदरता, क्योंकि पैकेजिंग का मालिक है। दूसरी बात है, हर तरह की परिस्थितियों को ऐसा व्यक्ति भली भांति समझने वाला होता है। अगर आप योजना बनाकर चलेंगी तो ज़्यादा लाभ होगा। जो भी कार्य प्रारंभ करेंगी उसे पूरा अवश्य करेंगी, ये दिखाई दे रहा है। मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिर होंगी, सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है अच्छी तरह से जानेंगी, माने कम्युनिकेशन स्किल्स शानदार रहेगा, ये दिखाई दे रहा है। चंद्रमा की बात करें, चंद्रमा भी आपका बहुत सुंदर है, तो मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूती दिखाई दे रही है, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहेगा और शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी आगे चलकर बढ़िया होगा। आपके अंदर क्रिएटिविटी खूब रहेगी, आप क्रिएटिव होंगी। माँ होंगी तो आगे चलकर माँ का सुख बहुत अच्छा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से दूर रहेंगी, ये यहाँ पे स्पष्ट तरीके से दिख रहा है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।